एक سज़सी साल पुराने 775 कमरों वाले माहल को इस राजा ने कह दिया है नो थांक्स ब्रिटेन की महारानी एलिजबिट दुवितिय भले ही 775 कमरों वाले माहल बकिंगम पेलेश में रहती हो वो इस तरह के शाही जीवन को अब सही नहीं मानते हैं बता दें फिलहाल बकिंगम पेलेस में मरम्मत का काम चल रहा है और इस पर 3217 करोड रुपे खर्च होंगे बकिंगम पेलेस सन 1837 से ही ब्रिटिश राजगराने का अधिकारिक आवास रहा है वेल्स के प्रिंस किंग बनने पर लंदन के अयतिहासिक शाही घर को छोड़ देना चाते हैं दरसल उन्हें 775 कमरों के इस महल में रहना आधुनिक जीवन के हिसाब से ठीक नहीं लग रहा है खबर के मताबिक प्रिंस चार्ल से इस महल को राजवन शहेडा क्वार्टर के रूप में परिवर्तित करने की योजना पर विचार कर रहे हैं ब्रिटेन के 68 वर्ष ये राज़कुमार को लगता है कि महल को आम लोगों के लिए खोला जाना व्यावसाइक रूप से ज़्यादा सुसंगत होगा इस पहले इस में महारानी और प्रिंस फिलिप रहते हैं